नमस्कार, आप देख रहे हैं Smart Business Plus Deepak Kumar के साथ, और समय हो चुका है खेती किसानी की महत्वपूर्ण खबरों का। किसान भाइयों, sem ki unnat kheti kainse karen ये जानेंगे आप इस वीडियो में। अभी गर्मियों का मौसम चल रहा है और गर्मियों में आप sem ki kheti कैसे कर सकते हैं ये सीख पाएंगे इस वीडियो में। sem जो है वह काफी हद तक पौष्टिक बीन्स वाली फसल है जो कि संपूर्ण भारत में सफलतापूर्वक की जाती है। मुख्य रूप से इसकी खेती मुलायम फलियों के लिए की जाती है, परंतु इसकी कुछ किस्मों का उपयोग दाल के रूप में भी किया जाता है। इसकी फलियों में रंग एवं आकार में काफी भिन्नता पाई जाती है और खाने में काफी हद तक स्वादिष्ट भी होती है। sem की खेती करने के लिए सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि इसकी डिमांड क्यों रहती है। तो इसके अंदर carbohydrate, vitamins, minerals, calcium, sodium, phosphorus, magnesium, potassium, iron, sulphur, रेशा आदि मौजूद होते हैं जो कि शरीर के लिए खनिज तत्वों में एक काफी हद तक पौष्टिकता प्रदान करते हैं और हमारे बॉडी के लिए भी आवश्यक होते हैं, जिस वजह से ये डिमांड में ज्यादा बना हुआ होता है। सबसे पहले उपयुक्त जलवायु की बात करें तो गर्म जलवायु की फसल है sem की खेती। इसकी अच्छी पैदावार के लिए 18 से 30 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान उपयुक्त होता है और असिंचित अवस्था में भी इसकी खेती कर सकते हैं। भूमि के चयन की बात करें तो sem की खेती लगभग सभी प्रकार की मृदाओं में की जा सकती है। अच्छे जल निकास वाली जीवाश्म युक्त बलुई दोमट से लेकर दोमट मृदा जिसका पीएच मान 6 से 7 के मध्य हो, sem की खेती के लिए उपयुक्त होती है। जल ठहराव की अवस्था इस फसल के लिए अतिरिक्त हानिकारक होती है। sem की उन्नतशील किस्मों की बात करें तो sem की कई प्रकार की उन्नतशील किस्में हैं। किस्मों के अनुसार sem की फलियां विभिन्न आकार की लंबी कलर में भी बनती है और ये चपटी, टेढ़ी और हरे और पीले रंग की होती है और इनकी बढ़वार पर भी अंतर रहता है। बहुत सी फलियां या बहुत सी किस्में ऐसी रहती है जो बेल के रूप में चलती है, बहुत सी किस्में ऐसी होती है जो कि एक पौधा बनाकर ही फल देती है, बिल्कुल सोयाबीन की तरह। तो आप कौन सी किस्मों का चुनाव करेंगे ये आपको जिस दुकान से आप बीज ला रही हैं वहां पर आपको बताना होगा कि बेल वाली चाहिए या एक पौधे के रूप में वाली चाहिए। तो महत्वपूर्ण किस्में हैं Kashi Haritma, Kashi Khushhal, B R Sem three, B R Sem eleven, Pusa Sem two, Pusa Sem three, Jawahar Sem तिरपन, Jawahar Sem seven nine, Kalyanpur, type Rajni H D one, H D eighteen और पूसा अर्ली, प्रोलीफ आदि प्रमुख ऐसी किस्में हैं जो कि अच्छा प्रोडक्शन देती है। कलर, रंग, रूप, साइज और पैदावार में काफ़ी हद तक अच्छी होती है और किसानों की पसंद भी बनी हुई है। बात करें खाद एवं उर्वरक की, जो कि कब और कितना देना चाहिए, तो अच्छी पैदावार के लिए 10 से 15 टन सड़ी गोबर की खाद भूमि की तैयारी के समय खेत में मिला देते हैं।
इसके अलावा 20 से 30 किलोग्राम नत्रजन, 40 से 50 किलोग्राम फास्फोरस तथा 40 से 50 किलोग्राम पोटास की प्रति हेक्टेयर आवश्यकता होती है। नत्रजन की आधी मात्रा तथा फास्फोरस व पोटास की पूरी मात्रा बुआई के समय खेत में डालते हैं तथा नत्रजन की शेष मात्रा दो बराबर भागों में बांटकर बुआई के लगभग 20 से 25 दिन व 35 से 40 दिन बाद टॉप ड्रेसिंग के रूप में उपयोग करना चाहिए। बात करें खेत की तैयारी की तो यदि खेत में नमी की कमी हो तो बुआई से पूर्व खेत को पलेवा कर लेना चाहिए। बुआई के पूर्व खेत की अच्छी तरह जुताई व पाटा लगाकर तैयार कर लेना चाहिए और बुआई के समय बीज अंकुरण के लिए खेत में पर्याप्त नमी होनी आवश्यक है। बात करें बीज दर एवं उपचार की तो एक हेक्टेयर क्षेत्रफल के लिए लगभग 20 से 30 किलोग्राम बीज की आवश्यकता होती है। बीज को बुआई से पूर्व फफूंदी नाशी रसायन जो कि कार्बन डांजिम होता है उसकी 2 ग्राम प्रति किलोग्राम बीज की दर से उपचारित कर बुआई करना चाहिए। इससे फसल की प्रारंभिक अवस्था में मृदा जनित बीमारियों से सुरक्षा हो जाती है। बात करें बुआई के समय एवं विधि की तो सेम की बुआई का सबसे अच्छा और उपयुक्त तो समय जुलाई से अगस्त होता है, लेकिन आप इसे फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई में भी कर सकते हैं और जून में भी लगा सकते हैं। यदि पानी की अच्छी व्यवस्था है तो अप्रैल, मई, जून में लगा सकते हैं। और बुआई के समतल खेत में उठी हुई मेड़ों या क्यारियों में करनी चाहिए। उठी हुई मेड़ों या क्यारियों में बुआई करना पौधों की अच्छी वृद्धि व अधिक उत्पादन के लिए उपयुक्त पाया गया है। और लता वाली किस्मों के लिए कतार से कतार तथा पौधे से पौधे की दूरी 100 बाई तथा 75 सेंटीमीटर रखते हैं। बात करें खरपतवार नियंत्रण की तो फसल की प्रारंभिक अवस्था में खेत को खरपतवार मुक्त रखने के लिए एक से दो निराई गुड़ाई पर्याप्त होती है। निराई गुड़ाई अधिक गहराई तक नहीं करना चाहिए। वैसे खरपतवार नियंत्रण के लिए पूर्व निर्गमन खरपतवार नाशी रसायनों जैसे कि पेंडामेथिलीन तीन दशमलव पाँच लीटर प्रति मात्रा को 1000 लीटर पानी के घोल बनाकर बुआई के 48 घंटे के अंदर छिड़काव करना चाहिए। इससे 40 से 45 दिनों तक मौसमी खरपतवारों का नियंत्रण हो जाता है। इसके बाद यदि आवश्यक हो तो एक निराई गुड़ाई कर देनी चाहिए। बात करें सिंचाई प्रबंधन की तो सामान्य तौर पर गर्मियों के मौसम में आपको 4 से 5 दिन के अंदर सिंचाई करनी चाहिए और यदि आपकी फसल बरसात तक पहुंच जाती है तो फिर बरसात में सिंचाई की आवश्यकता नहीं पड़ती। फूल तथा फल के समय खेत में नमी का अभाव होना बहुत आवश्यक है। अपर्याप्त नमी होने पर पौधे मुरझा जाते हैं, जिसके कारण उत्पादन पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ता है। इसके लिए मृदा नमी को ध्यान में रखते हुए नियमित अंतराल पर सिंचाई करते रहना चाहिए। बात करें रोग व कीट रोकथाम की तो सेम की फसल में फफूंद रोग ज्यादा लगता है। इसके लिए रोग रोधी किस्म का चुनाव करना चाहिए।
इसके साथ ही दो ग्राम बाविस्टिन से प्रति किलोग्राम बीज को उपचारित करना अति आवश्यक होता है और बुआई से पहले 10 किलोग्राम फोरेट टेन जी का खेत में बुरकाव करना चाहिए। और सेम की फसल में चेपा और वीन बीटल जैसे कीट सबसे ज्यादा फसल को नुकसान पहुंचाते हैं। इनकी रोकथाम के लिए क्लोरोपाइरीफॉस 20 ईसी को 3 मिलीलीटर प्रति लीटर पानी में घोल बनाकर 10 से 15 दिन के अंतराल पर प्रति हेक्टेयर छिड़काव करना चाहिए। रोग व कीट की रोकथाम के लिए आप और भी मार्केट में कई सारी दवाएं चलती हैं जिनका इस्तेमाल करके भी आप फसल को सुरक्षित रख सकते हैं। बात करें तुड़ाई की एवं भंडारण की, तो सब्जी के उपयोग के लिए हरी फलियों की तुड़ाई नर्म, मुलायम व हरी अवस्था में ही करना चाहिए। कुल मिलाकर 6 से 10 तुड़ाई की जाती है इस सेम की फसल की। सेम की हरी फलियों को 0 से 1.6 डिग्री सेंटीग्रेड तापमान पर पिचासी से 90% सापेक्षित आर्द्रता पर 2 से 3 सप्ताह तक रखा जा सकता है। बात करें पैदावार की, तो फसल की अनुकूल स्थिति और उपरोक्त वैज्ञानिक विधि के अनुसार खेती करने के बाद सेम की फसल से विभिन्न किस्मों के अनुसार 50 से 250 क्विंटल प्रति हेक्टेयर हरी फलियों का उत्पादन प्राप्त किया जा सकता है। अब आप कहेंगे कि 50 क्विंटल और 250 में कितना डिफरेंस है, कितना मिलेगा? तो देखिए, यदि आपकी फसल प्रभावित होती है, उसको कीट लग जाता है, रोग लग जाता है या फिर फल फूल जड़ जाते हैं, तो आपका जो प्रोडक्शन है 50 क्विंटल के आसपास निकलेगा। और यदि पैदावार पूर्ण रूप से सही बनी है, प्रोडक्शन अच्छा निकला है, तो 250 क्विंटल तक आपकी पैदावार पहुंच सकती है। तो इस तरीके से हमारे किसान भाई सेम की फली की खेती कर सकते हैं। और इसके अलावा आपको जो भी परेशानी आती है आप हमें कमेंट कर सकते हैं, ताकि नेक्स्ट वीडियो में हम आपको आपके सवालों के जवाब दे सकें। आप कौन सी खेती करना चाहते हैं ये भी कमेंट करें। और आपको वीडियो कैसी लगी लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और पहली बार हमारी वीडियो देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कीजिए smart business plus YouTube channel को और प्रेस कीजिए बेल आइकन को, ताकि आने वाली हर एक खेती किसानी की वीडियो मिल सके आपको सबसे पहले। नमस्कार।